Hello friends, welcome to my channel Benazir's kitchen में आप सबका बहुत स्वागत है। आज हम फिर से हाजिर हुआ है एक नई रेसिपी के साथ। चलिए देखते हैं क्या है नई रेसिपी।
आज हम चिकन का एक स्पेशल रेसिपी बनाएँगे। उसके लिए हमने कुछ खाना मसाला लिया है। देखिए यहाँ पे हमने जीरा लिया है दो चम्मच, ये गोल है और ये सौंफ है दो चम्मच, ये जावित्री है। देखिए हमने दो टुकड़ा यहाँ पे दालचीनी लिया है, ये धनिया है दो चम्मच, ये लौंग है पाँच छः, ये छोटी इलायची है पाँच छः। देखिए इसको हम पहले थोड़ा सौटे कर लेंगे, इसीलिए हमने एक पैन को गरम कर लिया है और पैन थोड़ा गर्म होने के बाद गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया है और जो खड़ा मसाला हमने लिया है उसे हम थोड़ा पहले गर्म कर लेंगे ताकि उसका जो खुशबू है वो अच्छे से बाहर आए। देखिए हमें तीन से चार मिनट के लिए इसे अच्छे से पैन में थोड़ा गर्म कर लेना है। ये एक स्पेशल रेसिपी है चिकन का, जो कि chicken maharani है। ये बहुत ही एक ख़ास रेसिपी है। देखिए कितना जल्दी ये बन जाता है। देखिए जो मसाला है वो अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम मसाला को देखिए मिक्सचर ग्राइंडर में डालेंगे और इसका हम पाउडर बनाएँगे। देखिए पूरा का पूरा जो मसाला है हमने डाल दिया है और हम इसका पाउडर बनाएँगे। पाउडर आसानी से देखिए बन गया है। पूरा का पूरा डस्ट हमने नहीं बना है, देखिए थोड़ा दरदरा हम रखा है ताकि ये बहुत ही अच्छा हुआ। देखिए ये बहुत ही अच्छा पाउडर बन गया है। इस तरह से पाउडर बनाना है। हमने यहाँ पे दो बड़ा साइज का ऑनियन लिया है और हमने पाँच छः हरी मिर्च लिया है, जो कि हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है और उसका भी हमने पेस्ट बनाएँगे। देखिए ये प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट है। फिर हम पेस्ट को एक बोल पे डाल लेंगे। अच्छे से हम इसे एक बोल पे डाल लिया है। फिर देखिए यहाँ पे हमने ये बादाम लिया है, एक काजू लिया है और ये वाटरमेलन सीड्स है। इसका भी हम पेस्ट बनाएँगे। देखिए पेस्ट जो है वो तैयार हो गया है। उसे भी हम एक बोल पे निकाल लेंगे। देखिए पेस्ट जो है हम एक बोल पे निकल लिया है पूरा का पूरा। फिर देखिए हम इसके बाद पैन फिर से गरम कर लेंगे और फिर पैन गरम होने के बाद हम ऑयल डालेंगे। यहाँ तीन से चार चम्मच हम ऑयल डाल दिया है। ऑयल को हम गरम कर लेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम टू लो रखेंगे। देखिए ऑयल जो है वो गरम हो गया है और यहाँ पे हमने दालचीनी दिया है एक टुकड़ा और दालचीनी के बाद देखिए यहाँ पे हमने तेज़पत्ता डालेंगे। एक तेज़पत्ता हम डाल दिया है और उसे हम थोड़ा सा गरम कर लेंगे ताकि दालचीनी का जो खुशबू है वो अच्छे से बाहर आ जाए। फिर देखिए यहाँ पे हमने प्याज और चिली का जो पेस्ट हमने किया है वो हम डाल दिया है और उसे हम अब भूनेंगे अच्छे से। तब तक हम भूनेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। ये पूरा का पूरा जो डिश है हम मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाएँगे। देखिए हमें सात से आठ मिनट के लिए प्याज को अच्छे से भूनना है। देखिए प्याज का कलर जो है थोड़ा ब्राउन कलर का हो गया है और मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे भूनेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं। फिर जो पेस्ट हमने बनाया है काजू और बादाम का, वो हमने डाल दिया है और उसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे प्याज और चिली के पेस्ट के साथ। अच्छे से हमें पकाना है ताकि कोई भी कच्चापन न रह जाए। देखिए हमें धीरे धीरे से इसे पकाना है। ये जो चिकन का डिश है ये बहुत ही अलग तरह की डिश है। जब आप कुछ अलग स्वाद खाना चाहेंगे तब इस डिश को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, देखिएगा ये बहुत अच्छा लगेगा। राइस के साथ, पुलाव के साथ या कोई भी पराठा रोटी के साथ भी ये बहुत अच्छा लगेगा। फिर देखिए हमें ये पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। फिर हम यहाँ पे दही ऐड करेंगे। देखिए आधा कप हमने यहाँ पे दही लिया है। दही जो है हम यहाँ पे डाल दिया है। आप इसमें दही भी ऐड कर सकते हैं। अगर दही ऐड आप नहीं करना चाहते तो उसके बदले में आप दूध भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपने दूध ऐड करेंगे तो दही ऐड मत कीजिए, अगर दही ऐड करेंगे तो दूध ऐड मत कीजिए। देखिए हमने ये जो खाना है ये दही ऐड किया है इसमें।
फिर हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद देखिए यहाँ पे हमने चिकन लिया है 700 ग्राम। आप ये बोनलेस के भी बना सकते हैं और ऐसे भी ले सकते हैं। देखिए फिर अच्छे से एक बार फिर से भून लेने के बाद जो चिकन का पीसेस है हम उसके ऊपर डालेंगे एक एक करके। देखिए सारा का सारा जो चिकन है हम उसके ऊपर डाल देंगे और फिर हमें धीरे धीरे से चिकन को मसालों के साथ मिक्स करना है। धीरे धीरे हम इसे मिक्स करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। देखिए हमें धीरे धीरे करके मसालों को अच्छे से चिकन के साथ मिक्स करना है और धीरे धीरे से हमें इसे पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। अगर मीडियम टू लो फ्लेम पे हम पकाएंगे तो ये अच्छे से पक भी जाएगा और टेस्ट भी बहुत बढ़िया होगा। अब हम इसमें देखिए एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट हमने ऐड कर दिया है और फिर उसे अच्छे से हम चिकन के साथ मिक्स करेंगे। धीरे धीरे करके हमें मिक्स करना है। पाँच से सात मिनट के लिए हमें ऐसे ही भूनना है ताकि अदरक लहसुन का जो एक खुशबू है वो अच्छे से बाहर आए और कच्चापन ना रह जाए। देखिए फिर हमें यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। फिर अच्छे से हम फिर से नमक को धीरे धीरे मिक्स करेंगे। अच्छे से हमें मिक्स करना है। हमें अच्छे से पकाना है चिकन को ताकि ये बहुत अच्छा एक खुशबू निकल आए और कोई भी स्मेल ना आए। फिर हम ढक्कन लगाएंगे। ढक्कन दस मिनट के लिए लगाएंगे। देखिए दस मिनट के बाद देखिए फिर दस मिनट के बाद हम अच्छे से फिर से उसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। जो मसाला हमने खड़ा मसाला जो हमने पाउडर बना लिया है वो हम डाल देंगे। खड़ा मसाला का जो पाउडर हमने बनाया है वो बहुत अच्छा उसका खुशबू आ रहा है। देखिए इसमें टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और खुशबू भी बहुत अच्छा आएगा। देखिए हमने मसाला जो है डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा ही पानी ऐड किया है, देखिए, ज़्यादा हमने नहीं ऐड किया है, आधा कप ही हमने पानी ऐड किया है। जो पानी अच्छे से हमें मसाला को जब हम मिक्स करेंगे, मिक्स होने के बाद पानी भी इसमें सूख जाएगा और चिकन भी पूरी तरह से पक जाएगा। देखिए मसाला जो है हमने हमने यहाँ पे आप पानी यूज़ भी कर सकते हैं, नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए हम थोड़ा सा ही यूज़ किया है। फिर हम यहाँ पे कसूरी मेथी लिया है, चिकन मसाला है, ये chilli flakes है, ये Garam masala है। देखिए हम जो सारा मसाला लिया है वो हम डालेंगे। ऊपर से अच्छा से हम डाल दिया है मसालों के। फिर हम इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे, कोई और मसाला इसमें ऐड नहीं होगा। देखिए अच्छे से हमें मिक्स करना है। देखिए ये कितना ठीक है, इसी तरह से इसे पकाना है। देखिए थोड़ा सा ही हमें डाला है, आधा कप पानी इसमें डाल दिया है। देखिए हमने यहाँ पे आधा कप पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। देखिए धीरे धीरे करके हमें मिक्स करना है। मिक्स हमें अच्छे से करना है ताकि ये मसाला का जो कच्चापन का खुशबू वो ना आए, इसीलिए अच्छे से हमें मसालों को भूनना है चिकन के साथ। देखिए फिर हम ढक्कन लगाएंगे और 10 से 15 मिनट के लिए हमें पकाना है। देखिए 15 मिनट के बाद कितना कलर जो है कितना अच्छा आया है। देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है। अब हम एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए ये जो ChickenMaharani है, ये इसका जो ग्रेवी है ये थोड़ा ठीक होगा। अगर ग्रेवी थोड़ा ठीक होगा तो ये खाने में बहुत टेस्टफुल लगेगा। फिर हम ऊपर से थोड़ा हरी मिर्च डालेंगे आखिर में और फिर ढक्कन लगाएंगे पाँच मिनट के लिए। देखिए फिर पाँच मिनट के बाद दिखाते हैं आपको। देखिए ऊपर से हमने इसलिए डाला है ताकि हरी मिर्च का एक अलग तरह के जो खुशबू है वो अच्छे से बाहर निकल आए। फिर हम ऊपर से आधा चम्मच हमने चीनी ऐड किया है ताकि ये बहुत ही बढ़िया लगे। फिर हम ढक्कन लगाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। फिर देखिए ढक्कन हटाया हमने, ये कैसे पक गया है। देखिए बहुत ही कलर जो है बहुत ही बढ़िया आ रहा है। फिर देखिए, हम इसे सर्व करेंगे। ये बिल्कुल रेडी हो गया है। ये अलग तरह की डिश है। आप किसी भी पार्टी या फ़ंक्शन पे, ओकेशन पे भी बना सकते हैं। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर एक बार आप इसे बनाकर खाएँगे तो देखिएगा ये जो डिश है, ये बहुत ही टेस्टी एक डिश है। आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। देखिए हमारा जो chicken maharani है, वो बिल्कुल रेडी हो गया है और जल्दी जल्दी ये पक भी जाता है। और इसका जो कलर है, ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है। हम सर्व कर रहे हैं, आप देखिए ये बहुत ही बढ़िया लग रहा है। जितना बढ़िया इसका कलर लग रहा है, टेस्ट जो है उतना ही बढ़िया है। चिकन की कई तरह की डिशेस होते हैं। इस डिशेस जो है, आप एक बार इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए हमारा आज का जो डिश है वो बिल्कुल रेडी हो गया है और बहुत ही लाजवाब डिश है।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना और पास में रखे बेल आइकन को भी दबा देना ताकि हर अपलोड के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।